नमस्कार दोस्तों आज इस वडियो में हम बात करेंगे फोडे फुंसी के ट्रीटमेंट में उपयोग होने वाली दवाईयों के बारे में फोडे फुंसी को सुखाने के लिए कौन-कौन सी दवाईया उपयोग की जाती है उन दवाईयों के बारे में हम बात करेंगे और जानेंगे जो फोडे फुनसी का infection है वो कितने प्रकार का होता है उसके लक्षन क्या देखने को मिलते हैं और medicine कौन-कौन सी उप्योग की जाती है हुँ सभी के बारे में आज इस वडियों में हम जानेंगे तो वीडियो को भी नस्किप के पूरा देखेगा बहुत अच्छी जानकारी आपको मिलेगी मैं हूँ आपका हुष्ट प्रजर पति विकास और आप देख रहे हैं जैनी एजुकेशन यूट्यूब चैनल चले बात करते हैं फोडे फुंसी के इलाज में उप्यों कोने वाली दवाईयों के बारे में उससे पहले दोस्ता आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब कर लेजेगा ऐसे ही नई नई वीडियों आपको मिलते रहेगी तो फोडे फुंसी को सुखाने के लिए दवाईयों के बारे में हम जानेंगे और ये जो फोडे फुंसी का इंफेक्शन है वो कितने प्रकार का होता है उसके बारे में सबसे पहले हम जान लेते हैं सबसे पहला है इसमें कार्बकल कार्बकल एक प्रकार का फोड़ा होता है और यह फोड़े जैसा दिखता है ऊपर से और इसके अंदर बहुत सारे छिद्र होते हैं दूसरा होता है इसमें Impactigo Impactigo एक प्रकार का सामधिये संकरमन है जो कि तूसा से जोड़ा संकरमन है और चेहरे पर लाल निशान हो जाते हैं ये ज़्यादा तर छोटे बच्चों में और सिश्यों में होता है और ये गाव जैसा दिखता है जो कि ज़्यादा तर नाक और मूँ के आसपस होता है इसके अलावा तीसरा होता है इसमें Cellulitis Bacteria की वज़े से होता है जिसका नाम है Streptococcus Bacteria और इसकी वज़े से तवचा में सूजन आ जाती है और तवचा लाल हो जाती है साथ साथ चमकदार हो जाती है जो प्रवावित हिस्सा है वो चमकदार हो जाता है इसके लावा फूर्थ नंबर पर इसमें जो आता है वो है Aricipelis और ये भी Bacteria की वज़े से संकर्मन होता है जो कि तवचा की उपरी सते पर होता है जब इस तवचा में गाव या कट लग जाता है तो Bacteria उसके अंदर चले जाते हैं और संकर्मन फैलाते हैं और तवचा की उपरी सते पर लालिमा और सूजन आ जाती है लास्ट में आता है इसमें Folliculitis जो की बालतोड जिसको कहते हैं और बालतोड तवचा से जुड़ा विकार है जो की बालों की रोम में फंगल और जिवानों की वज़े से ये संकर्मन होता है और इसकी वज़े से तवचा पर जो बालों के रोम है वहाँ पर सूजन आ जाती है और ज्यादे तर ये समझ्या जांगों में बगल में और गर्दन के असपस देखी जाती है अब बात कर लेते हैं इसके लक्षन के बारे में क्या क्या लक्षन हमें देखने को मिलते है तो तवचा लाल हो जाती है उसमें सूजन आ जाती है पस बनने लगता है इचिंग होने लगती है और दर्द होने लगता है साथे साथ बुखार भी आ सकता है अग्यों के बारे में कौन कौन सी दवाया उपयोग की जाती है सबसे पहली यहाँ पर दवाय उपयोग की जाती है कोड्रायमॉक्साजूल टेबलेट यह इसके अंदर Marketing और tulfa mitoxazool लाता है इसलिए इसको कोड्रायमॉक्साजूल कहते है इसके अंदर देखिए Trimito Prime 160 mg है और Sulphamitoxazole 800 mg है इसको खाना खाने के बाद लिया जाता है और सबसे पहले दो दिन तक इसको सुभे शाम दिया जाता है दिन में दो बार फिर उसके बाद 7 दिन तक इसको दिन में एक बार दिया जाता है तो इस प्रकारत से ये Fodafons के इलाज में काम आती है उसको सुखाने के लिए यूज की जाती है दूसरी जो इसमें मैडिसन वो है ओइंटमेंट म्यूपी रोसीन ओइंटमेंट जो की एक प्रकार की एंटी बायोटिक है दो परसेंट इसमें म्यूपी रोसीन आता है और म्यूपी सिप के नाम से ये मार्केट में मिल सकती है हो सकत साथ जाने सोरी है लालिमा हो रहां पर इसको एपलाई करते हैं इसके बात नैक्स्ट हम बात करें तो वह आता है कैप्सूल जो की कलिंड़ा माइसिन का कैप्सूल आता है 300 mg में आता है और यह जो कैप्सूल एक–150–300 तक दिया जा सकता है दिन में चार बार यह एक प्रकार की एंटी बायोटिक है और इसको प्रेग्देंसी के अंदर नहीं दिया जाता है जो चोटे बच्चे उनको नहीं देते हैं और जो किड्नी के पेशण्ट हैं उनको नहीं देते हैं केपसूल साथ जो ब्रिश्ट फिडिंग मदर हैं उनको यह केपसूल नहीं दिया जाता है और 8 साल से कम उमर के बच्चों को यह कैपसूल नहीं देते हैं उनके लिए ऐसली साथी साथान जायां आपको रखने चाहिए जो पॉप्सल नहीं लेना थी इसके लावा लास्ट में हम बात करते हैं जो आती है नियोस्पोरीन नियोस्पोरीन ओइंटमेंट जिसके अंदर नियोमाइसीन जो की एंटिवाइटिक है पॉलीमिक्सीन बीसलफिट और बैसी ट्रेसिन जिंक यह प्रकार की ऑप्थैलमिक है जो की फोड़ा फॉनसी के इलाज में यूज होती है तो इस प्रकार से आपको पता चला होगा कि इसकीन इंफेक्शन में जिसमें फोड़ा फॉनसी है उसके इलाज में कौन-कौन सी दवाईया उप्योग की जाती है आप सभी दोस्तों में रिक्वेस्ट करूंगा बिना उसके टाइप्स क्या होते हैं सिम्टम्स और मेडिसन के बारे में पूरी डीटेल से मैं आपको बताया है उमेद करता हूं वीडियो आपके लिए हैल्फूल होगा वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरू कीजेगा चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके रिखेगा ऐसे ही नई नई वीडियो आपको मिलती रहेगी धन्यवाद